बताओ मेरा टाइमिंग 5 मिनट से जाद आता था जब यह आई थी उसके बाद वहां पर टाइमिंग यह थी वहां पर टाइम टाइमिंग से जादी आया यहां इस ग्राउंड में आर्ट सो मीटर का साड़े तीन मिनिट आता था लेकिन वहां जाकर लगबग तीन पांच पे मैं आ गई थी वहां बहुत बढ़िया श्यावास बारे में कैसे एक्सपिरिंस अच्पिरिंस बहुत अच्छा रा क्योंकि जब मैं आई थी तो मतलब इत तो हम कहीं भी फिजिकल देने जाएंगे तो बहुत अच्छा से क्लियर हो जाएगा तो कोई ऐसी समझाई हो कि सर्फ ध्यान नहीं दे रहे या अच्छी से तियारी नहीं करवा रहे हो यह ज़िए तो कभी नहीं बल्कि ऐसा ही होता था कि जो थोड़ा वीक बच्चा है जो बहुत हमेशा आगे-आगे दोड़ रहा है मतलब उस पर भी आप ध्यान देते थे लेकिन जो वीक बच्चा होता उस पर आप ज़्यान देते थे हमें तो यहीं एक्सपिरेंस हमेशा लगा कि आप हर एक पर बराबर ध्यान दे रहे हैं जो वीक बच्चे उनको हमेशा आप अधिसी के फीजिकल चल रहे थे और यह हमारे पास कुछ कंडिडेट थे जिन्होंने अभी फीजिकल किलियर किया है सब से पहले कॉंगरेटुलेशन सबको मेरे करफ से कंगरेटुलेशन बहुत-बहुत बदाईया हो और जल्दी से एक स्टार लेके बहुते हाँए आदेशन से लिए जानते हैं कैसा क्या एकस्पिरिंस आपैडबी के बारे में फीजिकल देखे गए थे यहाँ परफोर्मेंस थी और वाजा आके कैसी परफोर्मेंस आई तो कि अभी हाले में CPO के भी physical आने वाले हैं तो ये बच्चे अपना experience share करेंगे या training करने के बाद वहाँ का experience कैसा रहा जिसे आप लोगों को भी help मिलेगी कि या training करके जाओगे तो वह आपको physical देने में आसानी होगी या आपको hard पड़ेगा तो ये बच्चे हैं अभी पाच लड़के और है जिन्होंने physical clear किया total हमारी academy से 10 बच्चे ने CISF LDC department का जो exam था वो clear किया ये already पहले से ही costable है और इनका departmental exam होते है वो इन्होंने आठ साल के बाद होते है जो clear करने के बाद हमारे पास अटे सबसे पहले हमारे पास है तो आपकी टाइमिंग क्या ठी थि और वहाँपर क्या यह आये सब से पहले हमारे पास है जो फान रवात बंगा ता यहां से बहूत कम लगा ता तो सबसे आच्चे और एहांपर पिर्ण तम लता क्या הי이 क्या लगे क्या चीज़ें में जरूद है कि इंप्रूमेंट करें ऐसी चीजे बता हूं सर ऐसा तो कुछ नहीं लगता है यहां का मुझे लोंग जंप सबसे बैस लगाता जो एक दिन में सीख जाते हूं हाई जंप आपने एक दम एक दिन में सीख लिया था ठीक है और जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं उनको क्या कहना चाहूंगी सर मैं कहना चाहूंगी मतलब जो भी आसपास के लोग यहां जोइन करना चाहते हैं तो आपको जोइन करें तो बहुत अच्छी बात इसके बात है हमारे पास सपना सपना स्टार्टी में क्या टाइमिंग आई थी और वहां पर आपने क्या सर यहां इस ग्राउन में 800 मीटर का साड़े तीन मिनिट आता था लेकिन वहां जाकर लगबग तीन पांच पे मैं आ गई थी वहां बहुत बढ़िया श्यावास यहां पर टाइम हम लोग झो यहां के पांचो लोग तेक अफूरन के सबसे गये पुरा जो पांचो बढ़े तॉकित व्हां ड़राय था उसक अपने बैच में इनु रेन एकभट टॉर सबसे आगे थे झलो बहुत बढ़िया ए जैसा कि आप जान सकते हो की यह जान सकते हो ज़गे श्यान करके जाओगी तो वार टाइमिंग पाथ 10 सेकेंड कम होंगी बट इनके आप टाइमिंग देख सकते हो 25-25-30 सेकेंड कम हो रही है तो बहुत अच्छी बात है बाकि अच्छी बारे में कैसे एक्सपिरेंस अच्पिरेंस बहुत अच्छा रहा क्योंकि जब मैं आई थी तो मतल बहुत अच्छा से क्लियर हो जाएगा इसलिए मैं तो यही कहूंगी कि जोइन करना चाहिए अगर किसी का वीक है फिजिकल तो उसे ज़रूर यहां पर चाहिए ऐसा तो नहीं था जैसे बहुत बच्चे थे आपको पता है साट सतर बच्चे बहच में रहते हैं तो कोई ऐस जो थोड़ा वीक बच्चा है जो बहुत हमेशा आगे दोड़ रहा है मतलब उस पर भी बच्चा होता उस पर आप जादा देते हैं हमें तो यहीं एक्सपिरेंस हमेशा लगा कि आप हर एक पर बराबर द्यान दे रहें जो वीक बच्चे उनको हमेशा अपने यह किया है मत पूजा इस लड़की क की टाइमिंग स्टाइंग पांच मिंट से जाद आता था था श्टाइंग का ताइमिंग जब यह इलक उसके बाद वहां पड़ी में 2.45 बच्वाए घुग सब्हुत बच बढ़ी हैं कम से कम आप देख सकते हो 2 मिनट के आसपास इस ने टाइमिंग कम कि है लोंग जंप आई जंप एक बार में हो गया और सब कुछ बहुत इसी लगा पहले बेट कितना था पहले सर वेट 60 कि आप कितना है 57 कि पहले की फोटो और आपकी फोटो में काफी डिफ्रेंज देखने को मिल जाएगा आपको बाकि और क्या कहना चाहूगा अप बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं मेरा तो किया बहुती बहुता पूर था लेकिन अपने अपने साथ भी दढ़ आया मेरे को कई रह और उसके बाद से मेरा बहुत ज़्यादा इम्प्रमेंट हुआ cylinder पर ज्यादा घ् criminal कि आग啊 कर चाड़ए विच्छ नहीं था जो ज्यादा वीक तर पाइजम नीकलता है और आप इसी कारन दे सकते हो चल्ड हमेसा टॉप रहता है और हमेसा टॉप ही रहेगा और इसके बाद लोंग जनोंग पाइजम पर एक बार रटैंप में सब हो गया था और बहुत इजी लगा जब आए टे के लिएलेगा जा नहीं होता था सिखा दिया चलो दन्यावाद बहुत वो उसके बाद हमारे साथ है रोमा स्टार्टिंग की टाइमिंग ती तीन अड़ा था इस इन अटारी सेकंड कम बहुत बढ़िया लोग जम फर्स टाइम आजब आजात ता के लिए तो और हैं जम फावल देंड़ा पकड़ ले थी अच सब्सक्राइम करना चाहिए जिसका नहीं हो रहा है आपको कभी ऐसा लगाओ कुछ चीजे सर को इंप्रूव करनी चाहिए या इसा एक्स्पिरेंस तो बहुत अच्छा था ता मतलब ऐसा कुछ नहीं आप तो पहले से सब इंप्रूब मतलब कि जो भी कुछ अच्छा पूर बताना और एक चीज जो पूजन अप चाहिए अपने भी देखा पहले भी देखा ब्यार एक साही के बच्ची वह रहे थे तो रिजट हमारा के सब्सक्राइब तो बहुत ही अच्छा यहां पर जो बच्चे हमने एक बीडियो भी देखा साथ में बल्कि उस एकेडमी में आता है, सिरियस बंदा होता है, वो सभी बच्चे फिजिकल कर लेते हैं, यह पर आने के बाद, मेरा मेन मोटिव यह है कि इन बच्चों को फिजिकल में कोई कमीना हुई, बागी देखो एकजाम पास करने के उपर इनके उपर है, बाद में कटोफ में ना माय ना आटा था पराथा चार से उपर आता है, लोंग जम पाई जब एक बाद मेरा क्लियर हो गया, जब कि इधर कभी भी मैं पहले से नहीं कर पाती थी अधर डंड़ में पैठ जाती थी पहले से अभी मेरा एक बार में हुग हाई जम में इस लड़की को फोबिया था, जंप कर पर इतना डरती थी जिसकी कोई हादी नहीं है है हाइड होने के बावजूद भी कभी आईजम पिछे से ले स्टैपिंग अड़ बड़ करती कभी मैं मैंने आज इसको किलियर करके बेजा गर पे अगले दिन आती थी फिर वो कलती गर ती लास्ट टाइम मैंने इसको एक चांस मुझे अज़िंग करना है वो एक चांस पर इसको कोंफिडेंस देखे बेज़ता था कभी यह चीज होई किसर ने ने चांस नहीं चाहोगे मुझे बहुत अच्छा लगा एशर मैं इतना कम दिन में भी मुझे मेरा फिजिक लिट श्र आया मैं ब्ली भी निकर सक्तिंग दि तो ये पीछे आप हमारा सीपियो का बैच चल रहा है ये बच्चे आप देख सकते हो सारे सीपियो की तियारी कर रहे है थोड़ा मोसम खराब तो स्टूटेंट की स्टेंथ भी कम है बागी एक बैच हमारा फुल भी होने वाला है बैच में साट से सतर बच्चे ही रखेंगे म मैक्सिमम और जो बच्चा पहले आएगा उनको एडमिशन मिलेगा जो बच्चा पुराना भी है और बाद में आता है उस बैच में नहीं मिलेगा मैं पहले ये वीडियो के थरू भी आपको बोल रहा हूं बागी मैंने अपने वाट्सप पे स्टेटस भी लगा के भी बता जो बच्चा पुराना है तो जो बच्चा पहले आएगा उसी कोई अडमिशन दूगा यह नहीं कि पुराना है तो बैच में बड़ लूँगा ऐसे नहीं होगा और बैच हमारे स्टेंथ रहेगी 60-70 बच्चों की और जो बच्चे वीक है अगर मन से आते हैं तो ये अकेडमी ज़ाइन करो दोखों सबसे पहरे एक चीज जरूरी है यहाँ पे आ रहे हो तो जो मैं वर्काउट करवा रहा हूँ उस वर्काउट पे आप अच्छे से द्यान करता हूँ और अकेडमी ज़ाइन करने वाले बच्चे नीचे नंबर आ रहे हैं यहाँ पर कोल करके डिस्क्रिप्स इंबोक्स में नंबर डाल दूंग डाल दूंग यहाँ आप अकेडमी ज़ाइन कर सकते हो और एक बर मैं इन बच्चों से भी experience पुछवा देता हूँ पि मैं गिराउंड में लगा हूँ सबके साथ त्यारी त्यारी में कोई कमी नहीं चोड़ूँगा और गारंटी से फीजिकल किलियर करवा के बेज़ूँ बैस जब यहाँ पर आओ अकेडमी में आओ तो उस दिन यह सोच किया ना कि जो सर बताएंगे वो चीज हमें करनी है और झाल